चलिए आज का जो हमारा टॉपिक है, हमारा टॉपिक है झारखंड सामान्य परिचय, और ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और इसमें हमने 50-55 क्वेश्चन इंक्लूड करा है जो बहुत बार परीक्षाओं में पूछे गए हैं। तो उम्मीद है आप यदि इसको बढ़िया से देखेंगे तो कोई भी परीक्षा में 50-55 क्वेश्चन में से 3-4 क्वेश्चन तो पक्का आएंगे। तो उम्मीद है आप इसको एक बढ़िया तरह से देखेंगे और नोट्स भी बना लेंगे यदि आपके पास कॉपी या कलम होगा या आप रूम में यदि अभी होंगे तो। तो ये जो है सो वन लाइनर एग्जाम में जो है सो क्वेश्चन आंसर है। और ये आप यहाँ पे देख लें झारखंड सामान्य ज्ञान में, तो झारखंड सामान्य परिचय यदि की यदि बात करें तो ये है झारखंड का आपका मैप, और इसी से बहुत सारा क्वेश्चन जो है सो लिया भी गया है, बनाया भी गया है और क्वेश्चन पूछे भी जाते हैं। तो आपको मैप से बहुत सारा क्वेश्चन क्लियर हो जाएगा। तो इसमें सबसे पहले हम चालू करते हैं, वन लाइनर क्वेश्चन से स्टार्ट होता है। और यदि आप हमारे चैनल पर अभी नए आए हैं तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, और इस तरह का यदि आइकन बन के आता है तो आप उस पर क्लिक भी कर लें ताकि मैं अगला वीडियो जब भी डालूँ तो आपको नोटिफिकेशन उसको मिल, उसका प्राप्त हो जाए। तो चलिए यहाँ इस तरह से क्वेश्चन स्टार्ट होता है कि झारखंड का जो नाम पड़ा वो झारखंड ही क्यों पड़ा, इसका क्या रीज़न रहा होगा। तो यहाँ पे देखिए कि उत्तर से पूर्वी तक जो है छोटी छोटी पहाड़ियों की बहुत सारी श्रृंखला है, जिसे बौद्ध काल में क्या है कि झारखंड के नाम से जाना जाता था, और आधुनिक समय में जंगल झाड़ की बहुलता के कारण ही झारखंड राज्य का जो नाम पड़ा वो झारखंड पड़ा। यदि हम आगे बढ़ते हैं कि झारखंड जो है सो बिहार से कब अलग हुआ, तो झारखंड जो है सो बिहार से 15 नवंबर 2000 ईस्वी को अलग हुआ। तो यदि हम बात करें कि 15 नवंबर को ही क्यों चुना गया, तो ये आपको पता है कि झारखंड में जो है सो बिरसा मुंडा का जो जन्म जन्म दिवस जन्म दिवस जो है वो 15 नवंबर की है, तो इसीलिए डेट जो है सो 15 नवंबर को ही सेलेक्ट किया गया था। यदि बात करें कि भारतीय संघ में झारखंड का जो राज्य का जो स्थान है वो कौन सा स्थान है, तो अट्ठाईसवें राज्य का जो है सो स्थान है, अट्ठाईसवें राज्य है झारखंड। आगे चार नंबर में यहाँ पे देखिए कि झारखंड राज्य दिवस, झारखंड दिवस कब मनाया जाता है, तो झारखंड दिवस मनाया जाता है पंद्रह नवंबर को, क्योंकि पंद्रह नवंबर को ही झारखंड राज्य का जो है सो गठन हुआ था। झारखंड की यदि बात करें राजधानी कहाँ है, तो झारखंड की राजधानी जो है सो रांची है। और यदि हम बात करें कि झारखंड की उप राजधानी कहाँ है, तो झारखंड की उप राजधानी आपका दुमका है। कहाँ? दुमका है झारखंड की उप राजधानी। अगला इस तरह से है कि झारखंड का जो उच्च न्यायालय है कहाँ है, तो झारखंड का उच्च न्यायालय आपका रांची में है। यदि बात करें उच्च न्यायालय की, तो झारखंड की जो हाई कोर्ट है वो यही है, झारखंड की हाई कोर्ट। आगे की झारखंड की राजकीय भाषा क्या है, तो झारखंड की राजकीय भाषा जो है सो हिंदी है। और यदि बात करें कि द्वितीय राजकीय भाषा क्या है, तो द्वितीय राजकीय भाषा उर्दू है झारखंड की। झारखंड के राजकीय पशु क्या है, तो झारखंड की राजकीय पशु यहाँ पे देख पा रहे हैं आप हाथी है, ये है झारखंड की राजकीय पशु। बात करें यदि भारत की राजकीय पशु क्या है, सॉरी भारत की जो है सो राष्ट्रीय पशु क्या है, तो भारत की राष्ट्रीय पशु आपको तो पता ही है बाघ है। ये देखिए यहाँ पे झारखंड की जो है सो राजकीय पक्षी, तो झारखंड की राजकीय पक्षी मोर है। और भारत की जो है सो राष्ट्रीय पक्षी, सॉरी यहाँ पे मिस्टेक से हमने बोल दिया कि झारखंड की राजकीय पक्षी जो है सो कोयल है और भारत की क्या है, मोर है।
आगे देखिए फेमस है कि झारखंड का राजकीय पुष्प क्या है, तो झारखंड का राजकीय पुष्प पलाश है। इस तरह से पलाश का पेड़ रहता है। आप झारखंड के कहीं गांव गांव वाले क्षेत्र से होंगे तो आप देखे होंगे कि किस तरह से इसका फूल रहता है, पेड़ रहता है। अगला देखिए झारखंड की राजकीय यदि पेड़ की बात करें तो झारखंड की राजकीय पेड़ जो है वो साल है, जिसे हम अपने घरों तरफ जो है सो हम इसे सखुआ भी बोलते हैं, और साल का ही नाम है दूसरा। चलिए तेरह नंबर में यहाँ देखिए कि झारखंड का जो प्रतीक चिन्ह है वो क्या है। तो बता दें प्रतीक चिन्ह को तो सबको जानते हैं आप, लेकिन जो प्रतीक चिन्ह जो है सो किस तरह से बना है, तो यहाँ पे देखिए चार जे के बीच में जो है सो अशोक चक्र है। ये आपका चार जे हो गया चारों साइड से और बीच में अशोक चक्र है। यही जो है सो झारखंड का प्रतीक चिन्ह है। बात करें कि इस, इसका डिज़ाइन जो तैयार किया था, किसने डिज़ाइन तैयार किया था, तो डिज़ाइन को जो तैयार किया था अशोक पांडे। आपको बता दें कि ये क्वेश्चन जो है सो अशोक पांडे वाला डिजाइनर जो था, ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है 2017 में आपका एग्जामिनेशन में। आगे बात करें कि झारखंड का जो वर्तमान में जो मुख्यमंत्री है वो कौन है, तो झारखंड के वर्तमान मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन है। यदि बात करें कि किस पार्टी से है, तो ये जेएमएम पार्टी से है और झारखंड में भी जेएमएम प्लस कांग्रेस का गठबंधन में सरकार चल रही है। और यदि बात करें कि अभी ये कौन से नंबर वाले मुख्यमंत्री है, तो ये ये भी ग्यारहवें नंबर वाले मुख्यमंत्री है। बात करें कि कितने लोग जो है सो झारखंड के भी मुख्यमंत्री अभी तक बने, कितने लोग, नंबर की बात नहीं करें, नंबर तो बहुत सारे ग्यारहवें हो गए, लेकिन लोग की यदि बात करें तो छः लोग हैं जो झारखंड के अभी तक मुख्यमंत्री बन चुके हैं। आप नाम भी नोट कर सकते हैं, इस तरह से है आपका बाबूलाल मरांडी हो जाएगा, अर्जुन मुंडा, शिबू सोरेन, मधु कोड़ा, हेमंत सोरेन और रघुवर दास। ये छः लोग जो है सो झारखंड के मुख्यमंत्री भी तक बन चुके हैं। आगे जो आता है कि वर्तमान में जो राज्यपाल हैं आपका, राज्यपाल कौन है, तो ये है आप यहाँ पे देख पा रहे हैं द्रौपदी मुर्मू है झारखंड की राज्यपाल। यदि हम बात करें पहला राज्यपाल की, तो पहला राज्यपाल जो है सो प्रभात कुमार थे। यदि बात करें कि भारत की जो भौगोलिक स्थिति है, तो भारत की भौगोलिक स्थिति क्या है, तो भारत की झारखंड यहाँ पे होगा, सॉरी माफ़ कीजिएगा, झारखंड की जो भौगोलिक स्थिति है वो किस तरह से, तो ये भारत के उत्तर पूर्वी भाग में है। मान के चलिए ये आपका मैप है जो इंडिया का, और यहाँ पे बीच वाला पॉइंट है, तो हमारा झारखंड जो है सो इस जगह पे है, तो ये उत्तर पूर्वी क्षेत्र में आता है। चलिए आगे देखिए, आपको यहाँ से हम थोड़ा समझा भी देते हैं इस पॉइंट को। चलिए कि उत्तर पूर्वी जो है सो कैसे होगा। आप यहाँ पे देखिए इंडिया का मैप है, आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे ये इंडिया का मैप है। आप देखिए ये सेंटर पॉइंट है और ये यहाँ पे सेंटर पॉइंट है और ये हमारा झारखंड इस जगह पे है, तो इसीलिए उत्तर पूर्वी क्षेत्र में आता है। चलिए हम देखते हैं अगला क्वेश्चन इस तरह से है कि झारखंड जो है सो भारत के किस गोलार्ध में स्थित है, तो झारखंड जो है सो भारत के उत्तरी गोलार्ध में है। झारखंड राज्य का ज्यामितीय आकार कैसा है, तो यहाँ पे देखिए झारखंड राज्य का जो ज्यामितीय आकार है ये आपका चतुर्भुज आकार है, क्या चतुर्भुज के जैसा है झारखंड का ज्यामितीय आकार। अब यहाँ पे यदि मैप हम लेके आए हैं तो आपको मैप से आपको कुछ क्वेश्चन क्लियर करा देते हैं। यदि आप मैप को नहीं देखना जानते हैं तो आप यहाँ से ऐसे सीख भी सकते हैं। यदि हम बात करें कि झारखंड से कितने राज्य का जो है सो बॉर्डर लगता है इसमें से, तो झारखंड से जो है सो टोटल पाँच राज्य का बॉर्डर लगता है। आप यहाँ पे देख ले पांचों राज्य इस तरह से यहाँ पे थोड़ा आ, मैं छोटा कर लेता हूँ इसको। ये देखिए, यदि हम बात करें उत्तर में कौन सा राज्य है तो बिहार है। बात करें पूरब में कौन सा राज्य है तो यहाँ पे देखिए वेस्ट बंगाल है। पश्चिम की यदि हम बात करें तो यहाँ पे देखिए उड़ीसा आपको दिख रहा होगा। और यदि हम बात करें दक्षिण की तो दक्षिण में यहाँ पे देखिए उत्तर प्रदेश है और छत्तीसगढ़ है। तो आपका क्लियर हो जाएगा कि कौन सा राज्य जो है सो किस दिशा में है और कितने राज्य की सीमा जो है सो झारखंड से लगती है, यानी कि झारखंड राज्य की जो सीमा है कितने राज्यों से लगती है। आपको यहाँ पे एक क्वेश्चन यहाँ पे आपका और क्लियर कर देते हैं मैप से, जो पूछा भी गया है झारखंड पुलिस के मेंस में। यहाँ पे पूछा गया था कि जो है सो झारखंड की जो जो पड़ोसी राज्य है बिहार, उसे कितने जिलों की जो है सो लगती है, बॉर्डर लगती है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि टोटल यहाँ पे दस ज़िले हैं जो बिहार राज्य के बॉर्डर से लगती है। आप यहाँ पे गिन भी लें, कन्फर्म हो जाइएगा। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और ये हो गया आपका दस। इसी तरह से यदि हम इधर की बात करें तो इधर भी आपका दस हो जाता है। तो आपका दो चीज़ जो है एकदम ट्रिक याद रख सकते हैं कि बिहार और पश्चिम बंगाल से दस दस। यदि हम बात करें उत्तर प्रदेश से तो उत्तर प्रदेश से एक ही लगता है, वो भी आपका ये लगता है गढ़वा का, गढ़वा जिला का जो है सो लगता है मात्र उत्तर प्रदेश से। और ये क्वेश्चन झारखंड पुलिस के मेंस में भी ये भी क्वेश्चन पूछा गया था। और यहाँ पे जो लगता है छत्तीसगढ़ से आपका, तो छत्तीसगढ़ से आपका तीन जिलों की जो है सो लगता है, जिसमें से आपका देखिए गढ़वा, लातेहार और गुमला। और बच गया आपका इधर उड़ीसा। तो उड़ीसा में देखिए एक ये हो गया, दो हो गया, तीन और एक चार, चार राज्यों की उड़ीसा से लगता है। तो आपका हो गया टोटल दस इधर, दस इधर और एक इधर, तीन इधर, चार इधर। तो उम्मीद है आपको ये जो सो अच्छी तरह से आप कंप्लीट कर लिए होंगे। यदि आप अभी तक नहीं समझ में आया तो थोड़ा सा वीडियो को पीछे ले जाए और यहाँ से थोड़ा समझ लें कि हमने क्या बताया आपको। तो ये था मैप से बहुत कुछ आपको हमने बता दिया। तो ज्यामितीय आकार जो है सो चतुर्भुजाकार है। झारखंड की जलवायु की बात करें तो झारखंड की हमारी जो जलवायु है, जलवायु कटिबंध की बात करें तो ये उष्ण कटिबंध है। और झारखंड की जलवायु की बात करें तो ये हमारा झारखंड की जलवायु मानसूनी है, झारखंड की जलवायु। यदि बात करें औसत वर्षा यहाँ पे कितनी होती है तो औसत वर्षा झारखंड की 140 सेंटीमीटर है। दोस्तों यदि आप रूम में हैं और आपके पास यदि पेन और कॉपी है तो आप इसको यदि नोट करते जाएँ तो आपके लिए एक नोट्स भी बन जाएगा। और जब भी कोई परीक्षा होगा तो उस टाइम क्या करेंगे आप कि तुरंत ये पचास पचपन क्वेश्चन जो है आप तुरंत एक नज़र में उसको देख देख लेंगे। इसलिए हमने ऑनलाइनर लेके आया है इसको कि तुरंत क्विक रिवीजन, आप इसको बोल सकते हैं क्विक रिवीजन आपका हो जाएगा जो बाद में आपको काम आएगा।
चलिए यहाँ पे देखिए आगे आगे इस तरह से है कि राज्य से गुजरने वाली जो अक्षांश रेखाएँ कौन सी है, तो हमारे झारखंड राज्य से जो रेखा जो गुजरती है अक्षांश रेखा कौन सी है, तो ये साढ़े तेईस डिग्री रेखा जो है ये उत्तरी अक्षांश पे है और इसे कर्क रेखा कहते हैं, झारखंड राज्य से गुजरती है। बात करें कि झारखंड राज्य के जो है सो ये रांची जिले से, यानी कि रांची जो राजधानी है वहाँ से ये गुजरती है मेन शहर से। बात करें कि झारखंड राज्य की जो सीमाएं हैं किन किन राज्यों से लगती है, आपको हमने इसका पहले ही बता दिया। आप यहाँ पे फिर से एक बार आप अपने से देख लें, आप याद करने का प्रयास भी करें कि कहाँ से कौन सी क्षेत्र से लगता है। तो पांच राज्यों से लगती है, आपको मैंने पहले बता दिया। बिहार जो है उत्तर में है, दक्षिण में उड़ीसा, पूर्व में पश्चिम बंगाल तथा पश्चिम में छत्तीसगढ़ तथा उत्तर प्रदेश अवस्थित है। तो ये आपके था कितने राज्यों की सीमा लगती है। आगे देखिए यहाँ पे कि झारखंड राज्य की जो लंबाई एवं चौड़ाई कितनी है, ये भी क्वेश्चन की यदि हम बात करें तो ये क्वेश्चन झारखंड पुलिस के मेंस में पूछा गया है। तो यदि हम बात करें कि उत्तर से दक्षिण की जो लंबाई है, उत्तर से दक्षिण की लंबाई आपको यहाँ सबसे पहले बता दें कि मैप मैप यहाँ पे इस तरह से देख लें कि उत्तर से दक्षिण की लंबाई, तो ये आपका हो गया। लंबाई के बारे में यदि बात करें तो उत्तर और ये दक्षिण, ये पूरब और ये पश्चिम, तो ये ये उत्तर से दक्षिण की यदि हम बात कर रहे हैं तो यहाँ पे देखिए उत्तर से दक्षिण की जो लंबाई है वो 380 किलोमीटर है और पूर्व से पश्चिम की जो चौड़ाई है वो चार सौ तिरसठ किलोमीटर है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रिपीटेड क्वेश्चन है, लगभग लगभग बार पूछा ही जाता है। आगे देखिए यहाँ पे झारखंड राज्य की कुल क्षेत्रफल की बात करें तो उनासी हज़ार सात सौ चौदह वर्ग किलोमीटर है और इसका कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है भारत का, तो ये दो दशमलव चार दो प्रतिशत भारत का कुल क्षेत्रफल का इसका क्षेत्रफल झारखंड का। आगे देखिए झारखंड राज्य का ग्रामीण एवं शहरी क्षेत्रफल कितना है, तो झारखंड राज्य का ग्रामीण क्षेत्रफल जो है सो सतहत्तर हज़ार नौ सौ बाईस वर्ग किलोमीटर है और बात करें शहरी की तो यहाँ पे देखिए एक हज़ार सात सौ बानवे वर्ग किलोमीटर है। अट्ठाईस नंबर में देखिए झारखंड में कुल कितने ज़िले हैं, तो सबको पता है कि झारखंड में कुल कितने ज़िले हैं और सबको नाम यदि नहीं पता है तो हम आपको क्विक रिवीजन करा देते हैं चौबीस में से चौबीसों ज़िलों का नाम। यहाँ पे देखिए रांची, गुमला, सिमडेगा, लोहरदगा, हजारीबाग, कोडरमा, चतरा, गढ़वा, पलामू, बोकारो, धनबाद, गिरिडीह, दुमका, जामताड़ा, गोड्डा, देवघर, पाकुड़, साहिबगंज, लातेहार, पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला, खरसावां एवं रामगढ़, ये चौबीसों जिलों के नाम है। आप यहाँ पे थोड़ा देख लें। सर्वाधिक वन वाला क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है, तो यहाँ पे देखिए चतरा जिला जो है इसमें सर्वाधिक वन है। और यदि न्यूनतम की बात करें कि सबसे कम जो है सो वन कहाँ है, तो आपका धनबाद जिला में हो जाएगा सबसे कम। बात करें कि झारखंड में प्रमंडलों की संख्या कितनी है, तो झारखंड में टोटल पाँच प्रमंडल है। और आपको नाम बता दें, मैप, चलिए मैप से आपको हम समझा देते हैं कि इसमें पांचों प्रमंडल कहाँ से है। तो यह नाम पहले यहाँ पे देख लें, उत्तरी उत्तरी छोटा नागपुर, दक्षिणी छोटा नागपुर, संथाल परगना, पलामू एवं कोल्हान। तो यहाँ पे देखिए इसका डिवीज़न किस तरह से हमने मैप से जो है सो मैप डालने का प्रयास किया है। तो ये देखिए पलामू डिवीज़न है, पाँच में से पाँचों प्रमंडल आप यहाँ पे देख पाएंगे।
ये है आपका देखिए साउथ छोटा नागपुर डिवीज़न, ये कोल्हान डिवीज़न है, ये संथाल परगना और ये नॉर्थ छोटा नागपुर डिवीज़न। तो आपको पाँचों प्रमंडल यहाँ पे देखने को मिल गया। पूछा जाता है कि कितने प्रमंडल है और आपको एक चीज़ और पूछा जाता है कि किस प्रमंडल में कितने ज़िले हैं, तो आप यहाँ पे देख लेंगे यदि मैप से तो आपको पता चल जाएगा। देखिए क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा प्रमंडल कौन सा है, बहुत जो से रिपीटेड क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा प्रमंडल आपका उत्तरी छोटा नागपुर है। और क्षेत्रफल की दृष्टि से यदि सबसे छोटा प्रमंडल की बात करें तो पलामू, जो आपको हमने दिखाया पलामू कहाँ पे है इसका डिवीजन, तो पलामू सबसे छोटा क्षेत्रफल में है। बात करें कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला कौन सा है, तो सबसे बड़ा जिला आपका कौन सा है, पश्चिमी सिंहभूम जो है सो सबसे बड़ा जिला है। आगे देखिए क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला कौन सा है, तो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला आपका कौन सा है, यहाँ पे आप देख रहे हैं कि रामगढ़ जो है सबसे छोटा है। और यदि बात करें कि झारखंड में कुल कितने गांव हैं, तो बत्तीस हज़ार तीन सौ चौरानवे गांव है टोटल झारखंड में। ये बहुत फैक्ट वाली बात है। आपको यदि वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को आप हमारे लाइक कर सकते हैं और इस तरह का वीडियो देखने के लिए आप हमें सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। यदि आप जे पी सॉरी आप जे एस एस सी में यदि सचिवालय की तैयारी कर रहे हैं तो ये क्वेश्चन जो सो आप बिल्कुल रिवीजन कर लें, आपके लिए बहुत ही फ़ायदा होगी और उम्मीद है जैसे लॉकडाउन ख़त्म होता है परीक्षा लिया जाएगा। तो देखिए झारखंड में कुल पंचायतों की संख्या कितनी है, तो चार हज़ार चार सौ तेईस पंचायत है। और यदि हम बात करें कि झारखंड में राष्ट्रीय राजमार्ग की जो लंबाई है वो कितना है, ये रिपीटेड क्वेश्चन है आपका दरोगा में पूछा गया है। तो दो हज़ार एक सौ छियालीस दशमलव छियालीस किलोमीटर आपका लंबाई है झारखंड राज्य राष्ट्र क्या है राष्ट्रीय राजमार्ग की। और यदि राजकीय राजमार्ग की बात करें तो एक हज़ार आठ सौ छियासी दशमलव चालीस किलोमीटर है। यदि बात करें कि राज्य की कुल जनसंख्या कितनी है, तो दो हज़ार ग्यारह के अनुसार जो जनसंख्या का जो हुआ था तो उसके हिसाब से तीन करोड़ उनतीस लाख अट्ठासी हज़ार एक सौ चौंतीस। और भारत ये जो प्रतिशत है भारत की कुल जनसंख्या का दो दशमलव सात तीन प्रतिशत है। सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला कौन सा है, तो सर्वाधिक जनसंख्या रांची जिला में है। और न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला कौन सा है, तो लोहरदगा है न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला। बात करें कि झारखंड का जनसंख्या घनत्व कितना है, तो जनसंख्या घनत्व ये भी आपको बता दें कि झारखंड पुलिस के मेंस में पूछा गया था, चार सौ चौदह व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है झारखंड की जनसंख्या घनत्व। बात करें जनसंख्या घनत्व की दृष्टि से जो सो झारखंड का भारतीय राज्य में स्थान कौन सा है, तो ये चौदहवां स्थान है। और झारखंड में जो है सो सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन सा है, सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला आपका धनबाद जिला है, तेरह सौ सोलह वर्ग किलोमीटर प्रति वर्ग किलोमीटर में जो है सो एक पर एक मतलब एक स्क्वायर किलोमीटर में तेरह सौ सोलह व्यक्ति यहाँ पे रहते हैं। बात करें कि झारखंड की न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन सा है, तो सिमडेगा, जहाँ पे सबसे कम है न्यूनतम आप देख पा रहे हैं एक सौ उनसठ जो है सो प्रति वर्ग किलोमीटर मीटर मीटर पे है यहाँ पे। आगे है झारखंड का लिंगानुपात कितना है, तो झारखंड का लिंगानुपात ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है, दरोगा में पूछा जा चुका है कि नौ सौ उनचास व्यक्ति जो सो प्रति नौ सौ उनचास महिला प्रति हज़ार पुरुष पर है, नौ सौ उनचास महिला प्रति हज़ार पुरुष पर यहाँ की जनसंख्या घनत्व जन लिंगानुपात है सॉरी।
आगे देखिए कि सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला कौन सा है, तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या रांची जिला में है। और सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है, तो पश्चिमी सिंहभूम, यहाँ पे सर्वाधिक लिंगानुपात है। कितना है यदि आप पता है आपको तो कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट भी कर दें, मुझे तो पता है, लेकिन चलिए ये टास्क आपके ऊपर मैं छोड़ता हूँ। आगे है न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है, तो न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला जो आपका धनबाद है। और झारखंड की साक्षरता दर की बात करें तो झारखंड की साक्षरता दर जो है सो कितना है, तो यहाँ पे देख पा रहे हैं छियासठ दशमलव चार प्रतिशत है टोटल झारखंड का। जैसे पुरुष की साक्षरता दर आपका यहाँ पे देखिए छिहत्तर दशमलव आठ और महिला की साक्षरता दर पचपन दशमलव चार प्रतिशत है। आगे यदि हम बात करें कि सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला कौन सा है, तो सर्वाधिक साक्षरता वाला आपका जिला रांची है और न्यूनतम साक्षरता वाला जिला आपका पाकुड़ है। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो वीडियो को प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दें, बहुत मेहनत से वीडियो बनाए हैं। तो ये था आपके परीक्षा के व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट। चलिए धन्यवाद।